तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि जुशियान को याओयिन पर थोड़ा सा शक था, लेकिन फिर याओयिन उसे समझाती है तो जुशियान मान जाती है। वैसे इसके बाद हमने देखा था कि जब इमॉर्टल लॉर्ड कुछ बीस्टों से फाइट कर रहे थे तभी फेरी लेडी वहां पर आती है और उन पर हंसते हुए कहती है कि आप तो बहुत कमजोर हो, फिर भी जुशियान को हराना चाहते हो। वैसे अब इस पार्ट को बिल्कुल एंड तक देखना, इस पार्ट की स्टार्टिंग पिछले पार्ट के आगे से ही होती है। हम देखते हैं कि अभी भी, भी फेरी लेडी हंस ही रही थी और इमॉर्टल लॉर्ड को उसके इरादे कुछ ठीक नहीं लग रहे थे। वो उससे पूछते हैं कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, लेकिन अब शायद वो उनकी तरफ अटैक करने वाली थी, इसीलिए इमॉर्टल लॉर्ड वहाँ से भागते हैं, क्योंकि वैसे भी उनके पास ताकत तो है नहीं कि वो उससे फाइट कर सके। लेकिन अब पीछे होते हुए वो नीचे गिर पड़ते हैं। अब फेरी लेडी भी नीचे ही आ चुकी थी और आगे बढ़ते हुए कह रही थी कि मैं जानती हूँ कि आप भी जुशियान को खत्म करना चाहते हैं, लेकिन चिंता मत कीजिए, ये टास्क आप मुझ पर छोड़ सकते हो, क्योंकि आपके पास इतनी पावर तो है नहीं कि आप उसे हरा पाओ, लेकिन हाँ आपकी ये जो थोड़ी सी पावर है ये मेरी मदद जरूर कर सकती है। और साथ ही फेरी लेडी ने उन्हें फिर से भागने से रोक लिया था और अब वो उन्हें अपने स्क्रिप्चर को पकड़कर वापस पीछे को खींचती है। वैसे इस चीज में इमॉर्टल लॉर्ड को बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था और साथ ही वो हिल डुल कर उससे निकलने की कोशिश कर रहे थे, मगर फेरी लेडी की पावर ज्यादा थी और इमॉर्टल लॉर्ड वैसे भी थक चुके थे उन सभी बीस्टों से लड़ने में, इस कारण से वो निकल नहीं पा रहे थे। अब हम देखते हैं कि वो फेरी लेडी उन्हें पीछे खींचती है और हंसते हुए कहती है कि उनकी पावर मेरी बहुत मदद करने वाली है। वैसे वो अभी ये भी कह रही थी कि जुशियान मैं तुम्हारे जितनी स्ट्रांग नहीं हूँ, क्योंकि तुम बहुत पहले से ही अपनी ताकत पर काम कर रही हो। मैं पहले बहुत स्ट्रांग थी, बल्कि ऐसा कह लो कि यहाँ कोई मेरा जितना स्ट्रांग नहीं था, इस कारण मैंने कभी पावर बढ़ाने पर ध्यान ही नहीं दिया। लेकिन अब तुमसे मिलकर मैं ये जान चुकी हूँ कि जो ताकतवर है उसी का राज चलता है, इसीलिए अब मैं एक दिन तुम्हें भी पीछे छोड़कर रहूंगी। और भले ही आज मैं तुम्हारे लेवल पर नहीं हूँ, लेकिन एक दिन मैं तुमसे भी आगे निकल कर दिखाऊंगी। वैसे इतना कहते कहते उसने इमॉर्टल लॉर्ड के सोल को ऑब्जर्व करना स्टार्ट कर दिया था। हम देखते हैं कि इस चीज के कारण इमॉर्टल लॉर्ड को बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था और वो चीख भी रहे थे, साथ ही हिल डुल कर उससे निकलने की कोशिश भी कर रहे थे। मगर अब फेरी लेडी कहती है कि इस सब का कोई फायदा नहीं, तुम इससे कभी भी नहीं बच सकते हो। और अब कुछ ही देर में इमॉर्टल लॉर्ड की बॉडी पूरी तरीके से खत्म हो जाती है और उनकी सारी एनर्जी और सोल पावर फेरी लेडी के अंदर आ जाती है। इसके बाद अब उसके आसपास एक ब्लैक ऑरा भी आ गया था और फिर अब वो वहां से उड़ते हुए कहीं चली जाती है। इसके बाद अब सीन चेंज हो जाता है और हम आ जाते हैं यहाँ जिंग और बाकी सभी के पास, जो कि उड़ते उड़ते उस टेम्पल से बाहर जा रहे थे। अब यहाँ पर शियाओ जिंग से कहती है कि ब्रदर, हमें तो कई घंटे हो चुके हैं इस तरह से चलते चलते, लेकिन अभी तक हम पहुँचे नहीं। साथ ही अभी येरेन भी आगे आती है और कहती है कि ये सही कह रही है, हम तो इतनी ज्यादा देर से उड़ते जा रहे हैं, लेकिन ये सफेद क्लाउड खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। अब इस पर जिंग कहता है कि हाँ, मुझे भी कुछ गड़बड़ तो महसूस हो रही है। इसके बाद वो अपनी एनर्जी से आगे तक का देखने का ट्राई करता है, मगर उसे दूर दूर तक सिर्फ वही फॉग ही दिख रहा था और साथ ही वहाँ कुछ पिलर्स भी लगे हुए थे।
लेकिन अब वो सब कुछ समझ जाता है। वो कहता है कि हम एक फॉर्मेशन में फंसे हुए हैं और ये कोई मामूली फॉर्मेशन नहीं है, ये किसी पावरफुल पर्सन का बनाया हुआ फॉर्मेशन है। अब ये बात सुनकर येरेन कहती है कि कहीं तुम जुशियान की बात तो नहीं कर रहे। इस पर जिंग कहता है कि हाँ, तुमने बिल्कुल सही समझा, जब वो उस टेम्पल में एंटर की थी तभी उसने ये फॉर्मेशन बनाया होगा, वो बहुत चालाक है। अब इसके बाद येरेन उससे पूछती है कि तो फिर अब हमें क्या करें, जिस पर जिंग कहता है कि हमारे पास और कोई चारा नहीं है, अगर हमें जिंदा बचकर निकलना है तो इस फॉर्मेशन को ब्रेक करना ही होगा, वो भी जुशियान के यहाँ पर पहुँचने से पहले। इस पर येरेन कहती है कि क्या तुम इसे ब्रेक कर सकते हो, जिस पर जिंग कहता है कि हाँ, ऐसा पॉसिबल तो है, लेकिन मुझे इसमें थोड़ा टाइम लगेगा और मैं चाहता हूँ कि इतनी देर तक हम छुप कर रहें क्योंकि मुझे शक है कि वो यहाँ पर पहुँचती होगी। इसके बाद जिंग आसपास एक बैरियर जैसी चीज बना देता है जो कि उन्हें इनविजिबल रख सकता है। साथ ही वो कहता है कि यहाँ पर जितनी ऑक्सीजन है हमें सिर्फ उतनी ही ऑक्सीजन में कुछ देर तक रहना होगा, क्योंकि ये खास तरह का बैरियर बाहर से ऑक्सीजन कोई भी अंदर आने नहीं देता है, इसी कारण से बाहर का कोई भी व्यक्ति हमें नहीं देख सकता। अब ये रेन कहती है कि तो ठीक है, लेकिन हम सिर्फ तीन घंटे तक इतनी ऑक्सीजन में रह पाएंगे, जिस पर जिंग कहता है कि कोई बात नहीं, तीन घंटे बहुत है मेरे लिए। अब हम देखते हैं कि वो चारों वहाँ पर नीचे आ जाते हैं और जिंग बैठकर कल्टीवेशन करना स्टार्ट कर देता है और अभी ये तीनों उसे प्रोटेक्ट करने के लिए आसपास देख रहे थे। साथ ही अब मो भी यहाँ नीचे आ गया था और उसका साइज बहुत छोटा हो गया था, इसीलिए अब वो जाकर शियाओ के कंधे पर बैठ जाता है। अब यहाँ हम देखते हैं कि ये लोग तो बैरियर के अंदर इस चीज में बिजी थे, तभी सच में वहाँ पर जोशियान और याओयिन आ जाते हैं। यहाँ पर जोशियान आते ही आसपास देख रही थी, वो जानती थी कि वो सभी यहीं पर कहीं फंसे होंगे, लेकिन इस पर याओयिन उससे कहती है कि मुझे नहीं लगता कि वो यहाँ पर होंगे, क्योंकि अब तो बहुत देर हो चुकी है, इतने में तो वो यहाँ से निकल चुके होंगे। लेकिन इस बार जोशियान कहती है कि ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि मैं यहाँ पर जब आई थी तभी मैंने एक फॉर्मेशन बना दिया था और उस फॉर्मेशन को ब्रेक करना उनके बस की बात है ही नहीं। वैसे मुझे उनकी ब्रेथ सेंस नहीं हो रही है, जबकि अभी अभी मुझे पता था कि वो यहीं पर हैं, लेकिन अब मुझे समझ नहीं आ रहा है। इस पर याओ यिन कहती है कि आखिर अब हम उन्हें ढूंढेंगे कैसे, क्या कोई तरीका है जिससे हम उन्हें सेंस कर सकें? तो इस बात पर जोशियान कहती है कि हाँ, मेरे पास एक तरीका तो है पता लगाने का कि वो कहाँ छुप कर बैठे हैं। और इसके बाद अब वो वहाँ से आगे बढ़ती है। यहाँ हम देखते हैं कि याओ थोड़ी चिंता में थी, मगर अभी वो ना ही कुछ कर सकती थी और ना ही कुछ कह सकती थी, इसीलिए वो बस चुपचाप उसके पीछे पीछे चलना चालू कर देती है। और इसके बाद ये पार्ट ये भी खत्म हो जाता है। अब अगर आपको वीडियो पसंद आई हो प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। अब हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys and take care.